नमस्कार दोस्तों, मैं Shivam saini आप सभी का अपने चैनल medical info में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे deca durabolin injection के बारे में। इसका यूज क्या होता है, इसका डोज कितना देना चाहिए, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं और इसका मार्केट में प्राइस कितना है, आज हम इसी बारे में इस video में रिव्यू करेंगे। तो अगर ये जानकारी आपको चाहिए तो बने रहिए हमारी video के लास्ट तक, और यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को subscribe करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई video का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए समय वेस्ट न करते हुए हम video को शुरू करते हैं। बात करें deca durabolin क्या होता है, तो deca durabolin एक एनाबॉलिक स्टेरॉइड है जो काफ़ी पॉपुलर स्टेरॉइड है। इसे बॉडी बिल्डिंग के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, जिसे ग्रामीण क्षेत्रों में ताकत वाला injection के नाम से जाना जाता है। बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में तो इसमें nandrolone decanoate मिला हुआ होता है। बात करें इसके मैन्युफैक्चरिंग के बारे में तो ऑर्गन इंडिया लिमिटेड द्वारा इसका निर्माण किया जाता है। और बात करें इसके मार्केट प्राइस के बारे में तो ये आपको मार्केट में 300 से साढ़े तीन सौ रुपये के बीच में आपको मार्केट में मिल जाता है। और बात करें इसके स्ट्रेंथ के बारे में तो ये आपको मार्केट में 25 mg, 50 mg और 100 mg के स्ट्रेंथ में ये आपको मार्केट में मिल जाता है। बात करें deca durabolin injection के यूज के बारे में तो इसका यूज सबसे ज़्यादा किया जाता है वो ऑस्टियोपोरोसिस नामक रोग में किया जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस जो रोग है उसमें हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, जिससे हड्डियों को फ्रैक्चर होने का खतरा बना रहता है। ऑस्टियोपोरोसिस रोग में हड्डियों में पाए जाने वाले फास्फोरस और कैल्शियम वृद्धि में कमी हो जाती है और इसका उपयोग एनीमिया, ब्रेस्ट कैंसर, शरीर की कमजोरी को दूर करने के लिए भी हम deca durabolin injection का यूज कर सकते हैं। यदि आपके शरीर में खून की कमी हो गई है तो उस कंडीशन में भी हम deca durabolin injection का यूज कर सकते हैं। कुछ लोग सेक्स की इच्छा और सेक्स की टाइमिंग बढ़ाने के लिए भी deca durabolin injection का यूज करते हैं, आदि इसके यूज हो सकते हैं। इसके डोज के बारे में बात करें तो इसका जो डोज है वो हमें अपने नियर बाई डॉक्टर से परामर्श करने के बाद ही इसका यूज करना चाहिए। बात करें deca durabolin injection के साइड इफेक्ट के बारे में तो इसके कुछ साइड इफेक्ट होते हैं। इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो सूजन आ जाना, स्तनों का आकार बढ़ जाना, चेहरे पर मुहासे आ जाना, जी मिचलाना, खुजली व जलन महसूस होना, कामेच्छा में वृद्धि होना, आवाज़ में भारीपन आ जाना आदि इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करें हमें deca durabolin injection का यूज कम नहीं करना चाहिए। यदि आपको ड्रग एलर्जी है या फिर आपको मधुमेह है, आपको हृदय की समस्या है या आपको माइग्रेन है या आपको पोरफायरिया है तो ऐसे कंडीशन में हमें deca durabolin injection का यूज नहीं करना चाहिए। और अब हम बात करते हैं कुछ लोगों के सवालों के बारे में। कुछ लोगों का सवाल होता है क्या इसका उपयोग हम गर्भवती महिला को करवा सकते हैं, तो इसका उपयोग गर्भवती महिला में नहीं करवाया जा सकता। और कुछ लोगों का सवाल होता है क्या इसका उपयोग हम स्तनपान कराने वाली महिला को करवा सकते हैं, तो इसका उपयोग हमें स्तनपान कराने वाली महिला में करवाया जा सकता है, लेकिन इसका उपयोग करवाने से पहले हमें अपने डॉक्टर से परामर्श जरूर करनी चाहिए। और कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या इसका उपयोग हम गाड़ी या कोई मशीन चलाते समय कर सकते हैं? इसका उपयोग हम ड्राइविंग या कोई मशीन चलाते समय भी कर सकते हैं। और कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या इसका उपयोग हम शराब के साथ कर सकते हैं? तो दोस्तों, इसका उपयोग हमें शराब के साथ नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, comment करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।